कप्चा सप्तम की सभी भईयाओं को सुफर बात। आज हम संस्क्रिट विशे में पाठ साथ सत्तमापाठ संकल्पह सिध्दी दायिक का अध्यन करेंगREEB संकल्पह अर्थाथ दृड निष्चे संकल्पह दृड निष्चे माता पार्वती द्वारा शिव को पती रूप में स्विकार करने के लिए जिस प्रकार तपश्या की गई जिस प्रकार संकल्प करके अपना ध्रिड निष्टे उन्होंने जब तक शिव को पानी लिया तप्रिक्या वो कथा हम इस पार्ट के अंतरगत पड़े हैं पार्वती सिवง पति रूपे नं अवां चत्त एताधर्थम मोनुरुथम मात्रे नेवयदयत तत सृच्वा माता में ना चिन्ता कुला अभोर्थ segue सिवง पती रूप में चाहती थी एददर्थम साथ तपश्याम करतुम एच्छत इसके लिए साथ तपश्याम करतुम एच्छत वो तपश्या करना चाहती थी किसके लिए तपश्या करना चाहती थी? शिवकुप पती रूप में चाहने की कारण वो उन्हें पाने के लिए तपश्या करना चाहती थी सा स्वकियम मनोर्थम मात्रे नेवेदयत उनोंने किनोंने पार्वतिजी ने स्वकियम मनोर्थम अपना मनोर्थ अपनी जो इच्छा थी मात्रे नेवेदयत मां से नेवेदयन किया सतस्रित्वा माता मेना चिंता कुला अभवद ये सुनकर माता मेना मेना या니 पारतिजी की माता का नाम था चिंता कुला अभवद चिंता से व्याकुलोग रिपरिशान होगे केती है मेना माता मेना केती वत्से मनीशिताह देवता ग्रहे एव संती तपह कठिनम भवती तव शरीरं सुको मलम वर्थते ए ग्रहे एव वस अत्रेव तवा भिलाशे सपला भविशती माता मेना ने पार्वती वत्से है पुत्री मनीशिता देवता ग्रहे एव संती मनीशिता याने इच्छित जिनकों चात है ऐसे देवता ग्रहे एव संती घर में ही है तप कठिनम भवती तप जो है तपश्या कठिन होती है तप करना कठिन होता है तव शरीरं सुको मलम वर्थते तुमारा शरीर कोमल है ग्रहे एव वस घर में ही रहो अत्रेव तव अभिलाश सपल भविशती यही परी जो है तुमारी तव अभिलाश तव यानि तुमारी अभिलाश यान इच्छा सपल भवती सपल होगी यही पर तुमारी इच्छा जो भी है वो सपल होगी पार्वति गेती अम्ब ताद्रिश अभिलाश तु तपसा एव पूर्ण भईशती अन्य था ताद्रिशम पती कथम प्राप्ष्यामी अहम तप एव चरिश्यामी इती ममसंकल पह। पार्वति ने का अम्ब हे माता ताद्रिशम अभिलाश ऐसी अभिलाश ऐसी इच्छा तु तो तपसा एव पूर्ण भईशती तपस्या से ही पूर्ण होती है जो इस प्रकार का जो द्रनिश्चे है वो तो तपस्या से ही पूरा होता है अन्य था ताद्रिशम पती पतिम कथ प्राप्ष्यामी अन्य था वेसे पती कैसे प्राप्ष्य करूंगी यदि मैं ऐसी तपश्या नहीं करूंगी तो वेसे पती कैसे प्राप्ष्य करूंगी अहम तप एवचरिश्यामी इती मम संकल्पा अहम तप एवचरिश्यामी मैं तपश्या ही करूंगी अहम तपह एव यानि ही मैं तपह एव चरशे मैं तपह शरी करूँ इती मम संकल्प ऐसा मेरा संकल्प है मेरा निश्च्च है माता मेना केती पुत्री तौमेव में जीवना अभिलाशा माता मेना के पुत्री है पुत्री तौमेव तौम ही में जीवना अभिलाशा मेरी जीवन की इच्छा हो तौम ही मेरी जीवन की इच्छा हो पारवत्ति के सत्यम सत्य है परम मममना लक्षे प्राप्तुम आकुलितम वर्तते सिद्धिम प्राप्य पुनह तवेव सर्णम आगमिश्यामी अद्धेव विजियया साकम गौरी शिकरम कच्छामी पारवत्ति जीवना ने कहा है जब माता ने कहा कि तौम ही मेरी जीवन की अभिलाशा हो बड़तते किन्तु मेरा मन जो है लक्षे प्राप्त करने के लिए आकुलित यानि परिशान है शिद्धिम प्राप्पे पुनह तवेव सरणम आगम श्यामी सिद्धी प्राप्त करके सफलता प्राप्त करके मैं फिर से तुमारे पास ही तुमारी सरण में ही लोट आउंगी अध्धेवा विजिया शाकं गौरी शिक्रम गच्चामी अध्य धन एव आज ही विजिया के साथ गौरी शकर पर जाऊंगी ऐसा केते हैं ततह पार्वती निश्क्रा मती और पार्वती वहां से निकल जाती है ऐसा करकर कि पार्वती वहां से निकल जाती है पार्वती मनसा वच्चिसा कर्मनाच तप एव तपती इस्म कदाचि रात्रो इस्थन्डिले कदाचि शिलायां स्वपिती इस्म एक दा विजिया अवदब पार्वती मनसा वच्चिसा कर्मनाच तप एव तपती इस्म पार्वती जो है मन से वचन से और कर्म से तपशे ही कर रही थी कदाचित रात्रो इस्थंडिले कदाच्ची शिलायाम स्वपितिस्म कदाचित कभी-कभी तो रात्रे में भूमी पर कभी जो है शिला पर पत्थर पर स्वपितिस्म सो जाती थी यानि उसका मन, क्योल, मन वचनरवानी तपश्या के यदीन थी, तपश्या में लीन थी, तो कभी भी वो विचार करती को ती रात्रे में बोमी पर, कभी पत्थर पर ही वो सोजाती थी एक दा विजिया अवदर, एक दिन विजिया बोली, विजिया उसकी सहली जो बोली, सखी तत प्रभावात हिंच हा, पश्यो अपी तव सखाये जाता, पंचागने व्रतम पी तम अतप, पुनरपी तव अविलाश न पुर्णा अभवत, न पुर्णा अभवत एक सखी, विजिया ने का कि सखी है सखी तव प्रभावात हिंच पश्यो अपी तव सखाव जाता हा, तुमारे सखी तप के प्रभाव से हिंचक पश्यो भी तव सखाये जाता, तुमारे मित्र बन गए, तप के प्रभाव से हिंचक पश्यो जो है वो भी तुमारे मित्र ब चारोत रप अगनी इस्थापित करके तुमने तपश्य करली, पुनरपी तव अभिलाश न पूर्ण बोद, फिर भी तव अभिलाश न पूर्ण बोद, फिर भी तव अभिलाश न पूर्ण बोद, फिर भी तुमारी अभिलाश तुमारी इच्छा पूर्ण नहीं होई, पू अरी विजय, किमना जाना सी? क्या तुम नहीं जानती हो? मनस्वी कदापी धेर्यमना परते हैं। आपी चे मनुर्थाम गती नास्ती और इच्छाओं की गती हीनेता भी पूरी नहीं होती। विज्या तुम वेदम अधिवती यग्यम संपादित्वती तप कारणा जगती तव प्रसिद्धी अपरना यती नामना पी तुम प्रसिद्धा पुनर पी तपश्या फलम नेवद रिश्यते। अपरना यती नामना अपी तुम प्रतिता यानि जिसने तपश्या के करते वे पत्ते तक भी नहीं खाया ओं पल पूल छोड़ तो बहुत दूर गी बात हैं पत्ते तक भी नहीं खाऊं इस प्रकारी की तपश्या करने वाली उसको अपरना कहा जाता है अपरना इती नामना अपितम प्रतिता अपरना इस नाम से भी तुम प्रसिद्ध हो गई पुनरपी तपशा फलम नेवद रशते फिर भी तपशा फलम नेवद रशते नदनेवद नहीं फिर भी पुनरपी तपशा फलम तपशा का फल नेवद रशते नहीं दिखाई देता, फिर भी तपश्या का फल दिखाई नहीं देता, पार्वती केती है, अई आतुर हिर्दे कथम तुम चिंतिता, हे आतुर हिर्दे वाली, कथम तुम चिंतिता, तुम चिंतित क्यों हो, किस प्रकार चिंतित हो, नेपत्ते, अई भू, अहम आश्रम अट हे अहम आश्रम वटू जलम वाच्छामी पर्दे के पीजे से आवा जाती है हे अहम मैं आश्रम वटू ब्रह्मचारी जलम वाच्छामी जल चाता हूँ निफत्य से पर्दे के पीसे एक आवाजा तीक अहम आश्रम वटू मैं आश्रम का ब्रमचारी जलम वानचामी जल चाहता हूँ स स ब्रमम विजे पश्य कोपी वटू आगतो अस्ती घबराते स सम ब्रमम घबराते विजे पश्य कोपी वटू आगतो अस्ती विजिया से कहती है हे विजिये पस्षे देखो कोपी वटव आगत्वस्ती कोई ब्रह्मचारी आया है विजिया जटिती अगच्छत सहसेव वटव रूपधारी सिव तत्र प्राविशत विजिया जटती अगच्छत विजिया तुरंत आती है सहसेव अचानक वटव रूपधारी सिव ब्रह्मचारी वेश में सिव तत्र प्राविशत ब्रह्मचारी के वेश में सिव वहाँ पर प्रिवेश करते हैं विजिया वटो स्वागतमते हे ब्रह्मचारी स्वागतमते आपका स्वागते उपविशतु भवान आप बैठिये यह मेरी सहली पार्वती है शिवम प्राप्तम अत्रह तपह करोती शिव को प्राप्ते करने के लिए यहां तपश्या कर रही है ऐसा विजिया ने उस ब्रह्मचारी वेश्ट धारन करके जो शिवम वहाँ पर आये थे उनको नेवेदन किया आज हम इतना ही पढ़ेंगे शेशवाग हम बाद में पढ़ेंगे यहां तक आपको अद्विश्या